आज हम लोग बात करेंगे LIC का एक बेहतरीन धमाकेदार स्कीम के बारे में, जिस स्कीम में सिर्फ और सिर्फ आप अगर हजार रुपया महीना निवेश करोगे, दस साल के लिए इस LIC स्कीम में निवेश करोगे, आपको ढाई करोड़ तक लमसम रिटर्न मिल सकता है। यही आप अगर दो हजार महीना निवेश करोगे, आपको पांच करोड़ तक रिटर्न मिल सकता है। पांच हजार महीना निवेश करोगे, साढ़े बारह करोड़ तक रिटर्न मिल सकता है। यही आपका अगर बजट थोड़ा सा हाई एंड है, आप दस हजार महीना निवेश कर देते हो, इस पर्टिकुलर LIC स्कीम में पच्चीस करोड़ तक रिटर्न मिल सकता है। आप ये सोच रहे होंगे कि LIC का कौन सा स्कीम है जो इतना आपको रिटर्न प्रोवाइड करके देगा, या फिर इस LIC पॉलिसी का नेम क्या है, या फिर टेबल नंबर क्या है, ये आप जानना चाहते हो। तो जिस LIC स्कीम के बारे में हम लोग इस वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं, ये कोई भी इंश्योरेंस पॉलिसी नहीं है, ये एक LIC mutual fund scheme है जो कि काफ़ी पुराना स्कीम है एंड आपको कंसिस्टेंटली अच्छा खासा रिटर्न बना के दे रहा है। तो आज हम लोग इस वीडियो में इसी के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। इस प्लान स्कीम को आप कई तरीके से यूज कर सकते हो, चाहे अपने लिए रिटायरमेंट पर्पस हो, चाहे वो चाइल्ड इन्वेस्टिंग पर्पस हो यानी एडुकेशन पर्पस हो, या फिर चाइल्ड मैरिज प्लानिंग पर्पस हो। आप कोई भी स्कीम में निवेश करने से पहले प्लान स्कीम को समझना काफी इंपॉर्टेंट है। तो जिस LIC प्लान स्कीम के बारे में हम लोग इस वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं, ये LIC स्कीम लॉन्च हुआ था फर्स्ट जनवरी 2013 को। अगर पास्ट रिटर्न परफॉर्मेंस को देखोगे, इस LIC स्कीम ने आपको 71% रिटर्न दिया है। लास्ट तीन साल में इस LIC स्कीम ने 34% रिटर्न, लास्ट पांच साल में 21% एंड ओवरऑल सिंस लॉन्च, जब से ये फंड चालू हुआ तब से लेकर अभी तक आपको 18% का रिटर्न कंसिस्टेंटली बना के दिया है। इस पर्टिकुलर LIC स्कीम का एक्सपेंस रेशियो कितना है, 1.37। एक्सपेंस रेशियो थोड़ा सा ज्यादा है as compare to other schemes in the market, यानी आप इतना फंड मैनेजर को पे करते हो in order to manage fund. Exit load है 1%, यानी आप अगर इस LIC स्कीम में निवेश करके एक साल पहले ही अगर एग्जिट कर जाते हो, आपको इतना का कंपेंसेशन पे करना पड़ेगा। आप अगर इस LIC स्कीम का एयूएम फंड साइज को देखोगे, यानी एसेट अंडर मैनेजमेंट, यानी लोगों का कितना इन्वेस्टमेंट हो चुका है इस पर्टिकुलर स्कीम में, 725 करोड़ का लोगों का ऑलरेडी इन्वेस्टमेंट है। आपको अगर इस LIC स्कीम में निवेश करना है एसआईपी के लिए, यानी मंथली आपको निवेश करना है तो हजार रुपये से चालू कर सकते हो। एंड आपको अगर इकट्ठा निवेश करना है यानी लमसम निवेश करना है, आप 5000 से शुरुआत कर सकते हो। तो दो तरह का टैक्सेशन देखने को मिलेगा, short term capital gain tax rate and दूसरा है long term capital gain tax rate. आप अगर इस LIC स्कीम में निवेश करके एंड एक साल पहले विड्रॉ या रिडीम करते हो, आपको 20% का short term capital gain tax देना पड़ेगा। यही आप अगर एक साल के बाद विड्रॉ या रिडीम करते हो, आपको साढ़े बारह percent long term capital gain tax देना पड़ेगा। किस अमाउंट पे, यानी आपका अगर किसी भी साल एक लाख पच्चीस हजार के ऊपर प्रॉफिट बनता है, उस एक्स्ट्रा प्रॉफिट पे आपको long term capital gain tax लगाना है साढ़े बारह परसेंट का हिसाब से। अब मान लीजिए इस LIC स्कीम में आप हजार रुपया महीना निवेश कर देते हो, दस साल के लिए निवेश कर देते हो, फर्स्ट ऑप्शन के लिए जाते हो, आपको साढ़े चार लाख का रिटर्न देखने को मिलेगा। ये आप अगर सेकंड ऑप्शन के लिए जाते हो, इंस्टेड ऑफ फर्स्ट ऑप्शन, आपको तेईस लाख का रिटर्न देखने को मिलेगा।
थर्ड ऑप्शन के लिए जाते हो आपको ढाई करोड़ का रिटर्न देखने को मिलेगा, यानी सबसे ज्यादा रिटर्न देखने को मिल रहा है as compare to other options. इस रिटर्न ऑप्शंस के बारे में हम लोग और भी इन डिटेल जानकारी इकट्ठा करेंगे, बट उससे पहले ये हम लोग जान लेते हैं इस स्कीम द्वारा जो भी आपको रिटर्न मिलेगा क्या वो गारंटेड है? तो आंसर इज नो। किसी भी mutual fund scheme का रिटर्न गारंटेड नहीं है, बट डेफिनेटली आप रिस्क को काफी हद तक रिड्यूस कर सकते हो। कैसे? डाइवर्सिफिकेशन करके, यानी डिवाइड करके, यानी आप अपना रिस्क टेकिंग एबिलिटी के हिसाब से आप अपना फंड को डिवाइड कर सकते हो डिफरेंट सेक्टर्स में। कुछ पोर्शन आप लार्ज कैप mutual fund में रखो, कुछ पोर्शन स्मॉल कैप, कुछ पोर्शन आप मिड कैप या फिर थीमेटिक या फिर पीएसयू फंड में रख सकते हो। ऐसा करके डिवाइड करके रखोगे अपना फंड को डिफरेंट सेक्टर्स में तो आपका इन्वेस्टमेंट रिस्क और मार्केट रिस्क काफी हद तक रिड्यूस हो जाएगा rather than single fund investing. इस LIC स्कीम में आप अगर निवेश करते हो एंड सपोज अगर खुदा ना खास्ता ये LIC स्कीम ही बंद हो जाता है या फिर जिस ऐप से आपने निवेश किया वो ऐप ही अगर बंद हो जाता है तो फिर आपका रिटर्न क्या होगा? क्या आपका रिटर्न प्रोटेक्टेड रहेगा? तो answer is yes. According to SEBI and AMFI regulation जो भी आप म्यूचुअल फंड में निवेश कर रहे हो वो डे वन से प्रोटेक्टेड है। म्यूचुअल फंड में आप जो भी निवेश कर रहे हो वो कहाँ लिंक्ड हो रहा है? आपका फोलियो नंबर पे। एंड फोलियो नंबर कहाँ लिंक्ड है? आपका पैन कार्ड से। तो किसी भी तरह का न्यू इन्वेस्टमेंट करते हो या फिर आपका जो भी एग्जिस्टिंग इन्वेस्टमेंट है वो सेफ्ट एंड सिक्योर्ड है under SEBI and AMFI regulation. जिस LIC स्कीम के बारे में हम लोग इस वीडियो में डिस्कस किए उस LIC स्कीम का नेम क्या है, यानी इस LIC mutual fund scheme का नेम क्या है, LIC mutual fund infrastructure fund. इसका रिटर्न एंड स्कीम डिटेल्स को आपको अगर री वेरीफाई करना है जो भी हम लोग इस वीडियो में डिस्कस किए हैं तो आप सिंपली गूगल कर सकते हो स्कीम नेम को, या फिर आप official LIC mutual fund website में जाके हर एक चीज को दोबारा रीवेरीफाई कर सकते हो। आप अगर किसी भी तरह का नया इन्वेस्टमेंट को करते हो एक चीज को जरूर कंसीडर कीजिएगा, वो है इन्फ्लेशन, यानी महंगाई का रेट छह से आठ परसेंट है, चीज़ों का प्राइस इतना तेजी से इंक्रीज हो रहा है। आपको अगर अभी से इन्फ्लेशन को कोप अप करना है या फिर इन्फ्लेशन से बचना है तो फिर आपको अपना इन्वेस्टमेंट स्ट्रेटेजी को थोड़ा सा डिफरेंट करना पड़ेगा। सपोज इस LIC स्कीम में हजार रुपया महीना निवेश कर देते हो, यानी हजार रुपये का एसआईपी करते हो, आपको एडिशनल इन्वेस्टमेंट करना काफी जरूरी है बिकॉज आपको इन्फ्लेशन से भी बचना है। तो आप अगर हजार रुपये एसआईपी के साथ टॉप अप एसआईपी को करते हो, यानी सिर्फ टेन परसेंट टॉप अप करते हो, फर्स्ट ईयर आपका क्या हो जाएगा, एसआईपी सेम अमाउंट का ही रहेगा, यानी हजार रुपये ही रहेगा। सेकेंड ईयर क्या हो जाएगा, हजार प्लस टेन परसेंट यानी ग्यारह सौ। थर्ड ईयर अगेन क्या हो जाएगा, ग्यारह सौ प्लस टेन परसेंट बारह सौ दस। ऐसा करके ग्रेजुअली आपको अपना एसआईपी अमाउंट को दस परसेंट सालाना बेसिस में इंक्रीज करना पड़ेगा। इसको अगर कंटिन्यू रखते हो, एक्सपेक्टेड रेट ऑफ रिटर्न अगर LIC स्कीम द्वारा अठारह परसेंट भी मिल जाता है आपको, टोटल इन्वेस्टमेंट एसआईपी में कितना हो जाएगा दस साल में, one lakh ninety one thousand. अब one lakh ninety one thousand आपका साढ़े चार लाख में कन्वर्ट हो जाएगा।
आपको अगर पैसा का दरकार है तो इंस्टेंटली विड्रॉ कर लीजिए, यानी ऑप्शन वन में जाइए। बट आपको अगर ज़्यादा रिटर्न चाहिए, कुछ भी नया इन्वेस्टमेंट करने का जरूरत नहीं है, सिर्फ इसको मार्केट में रहने दीजिए। जो भी साढ़े चार लाख है उसको विड्रॉ मत कीजिए, मार्केट में रहने दीजिए। सिर्फ दस साल के लिए मार्केट में रहने देते हो। इनिशियल इन्वेस्टमेंट आपका one lakh ninety one thousand था, तेईस लाख में कन्वर्ट हो जाएगा, यानी ऑप्शन टू देखने को मिल जाएगा। बट इसी साढ़े चार लाख को आप दस साल के बजाय आप पच्चीस साल होल्ड करते हो, थोड़ा सा लंबे समय के लिए होल्ड करते हो, बिकॉज आपको किसी भी तरह का इन्वेस्टमेंट करने का जरूरत नहीं है, सिर्फ मार्केट में रहने दीजिए। टोटल रिटर्न कितना हो जाएगा, one lakh ninety one thousand आपको ढाई करोड़ के ऊपर रिटर्न देखने को मिल जाएगा, यानी ऑप्शन थ्री देखने को मिल जाएगा। अब आपको डिसाइड करना है किस ऑप्शंस में जाना है, आपको अपना नीड एंड चॉइस के अकॉर्डिंगली ऑप्शंस को सिलेक्ट करना है। आपको ऑप्शन वन में जाना है, ऑप्शन टू में जाना है या फिर ऑप्शन थ्री में जाना है, या आप वीडियो कमेंट में जरूर बताइए। आपको अगर LIC का ऑल्टरनेटिव स्कीम के बारे में जानना है जो कि इन दिनों काफी ट्रेंडिंग में है, तो इस वीडियो को जरूर देखिए। मैं आपको मिलता हूँ उस वीडियो पे।